नमस्कार साथियों, Vedant Learning Point में आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। आज आप सभी के लिए एक गोल्डन वीडियो लेके आई हूँ जो अंग्रेजी आपको बेसिक रूप से सिखाएगी। जिस वीडियो को आप देख के इंग्लिश को बहुत बारीकी से जानेंगे और इसकी जो शुरुआत है इसके बारे में भी आप बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त करेंगे। इससे पिछले वीडियो में मैंने parts of speech, kinds of noun और जेंडर बताए हुए हैं, जिनकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, वहां से आप लोग कवर कर लीजिएगा। यहाँ पे मैं आज आपको Alphabet, vowels, consonants, साथ ही Capital letter का यूज़ बताने वाली हूँ। कैसे इन्हें लिखा जाता है, लिखने वाले लेटर कौन से होते हैं और छपाई वाले लेटर कौन से होते हैं, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाली हूँ। वीडियो में लास्ट तक बने रहिए और अगर चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे मैं आप सभी के लिए अच्छे से अच्छी जानकारी लेके आने का प्रयास करती हूँ। और ये सब आपका फ्री ऑफ कॉस्ट है, यहाँ पे आपको कुछ भी पे नहीं करना है। आप वीडियो देखिए और सीखिए। क्या है देखिए, Alphabet किसी भी भाषा की शुरुआत करने के लिए वर्णमाला की ज़रूरत होती है। Alphabet का मतलब होता है वर्णमाला, और अंग्रेजी की जो Alphabet होती है उसमें 26 letters होते हैं, यानी कि 26 अक्षर अंग्रेजी की वर्णमाला में होते हैं, जिसमें 5 होते हैं vowels, जिन्हें वॉवेल कहा जाता है, स्वर कहा जाता है। ए, ई, आई, ओ, यू, ये 5 होते हैं, ये vowels होते हैं। और बाकी के बचे हुए जितने होते हैं वो consonants होते हैं। अगर पूछा जाए कि अंग्रेजी की जो वर्णमाला है या अंग्रेजी की इंग्लिश Alphabet है उसमें कितने letters होते हैं, तो कितने होते हैं, 26 letters होते हैं। इसके बाद उसमें या पूछे कि Alphabet के कितने भाग होते हैं, तो 2 होते हैं। पहला vowels होता है, दूसरा consonants होता है। तो वॉवेल और consonants दो चीज़ें होती हैं किसमें, Alphabet में। वॉवेल कितने होते हैं, तो वॉवेल होते हैं 5। वॉवेल 5 होते हैं, ए, ई, आई, ओ, यू, ये आपके हो गए 5 वॉवेल। ठीक है, इसके बाद जितने बचे होते हैं वो सारे consonants होते हैं। consonants कितने होते हैं, consonants 21 होते हैं, 21 vowels होते, 21 कॉन्सोनेंट होते हैं, 5 वॉवेल होते हैं और 21 कॉन्सोनेंट। कौन कौन से होते हैं देखिए, B, C, D, F, G, H, I, J, आई नहीं होता, sorry, J K L M N P Q R S T V W X Y और आपका जेड, ये आपके consonants होते हैं। एक चीज और ध्यान में रखना है आप लोगों को, जो vowels होते हैं ये जब इनका यूज किया जाता है, जब ये यूज किए जाते हैं तब ये vowels A E I O U इनका यूज तो होता ही है, साथ में जो हिंदी वाले vowels होते हैं जैसे कि अ आ इ ई उ ऊ ए आई ओ आओ अंग आहा, ये वाले, जैसे अ आ ई ई उ ऊ और आपका ए और आई ओ ओ और ये आओ, फिर अंग, अंग आपका और फिर आपका ये आहा। जब आप अंग्रेजी में बनाने लगते हैं, vowels का जब यूज करते हैं तो ये वाले स्वर भी आपके लिए जाते हैं, अ आ इ ई उ ऊ ए आई ओ औ अंग आहा, ये लिए जाते हैं। याद रखिएगा कि अंग्रेजी में जो vowels होते हैं, इंग्लिश vowels होते हैं five, A E I O U, लेकिन जब इनका यूज करते हैं तो हिंदी वाले vowels भी सारे ऊपर वाले ले लिए जाते हैं इसमें, तब इसका यूज होता है। वो मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगी। अब तक आप समझ गए होंगे कि इंग्लिश की वर्णमाला जो होती है, इंग्लिश Alphabet होती है, उसमें पांच वॉवेल होते हैं और 21 consonants होते हैं और Alphabet में 26 लेटर होते हैं। ठीक है, ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम आपको बताते हैं कि आपके छपाई वाले लेटर कौन से होते हैं और लिखाई वाले कौन से होते हैं। आपने न्यूज़पेपर पढ़ा होगा या आप बुक पढ़ते होंगे, किताब पढ़ते होंगे, देखते होंगे। Printing capital letter, प्रिंट का मतलब होता है छपाई। छपाई वाले जो कैपिटल लेटर होते हैं वो कौन से होते हैं, इस तरीके से लिखे होते हैं, ए से लेके जेड तक। आप देख रहे हैं, आप किसी भी अखबार को उठा के देख लीजिए, बुक को उठा के देख लीजिए, उसमें जो लिखावट होगी वो आपकी इस तरीके से दी गई है।
तो ये printing वाले होते हैं, जो छपाई वाले लेटर होते हैं। आप समझ गए होंगे, छपाई वाले लेटर होते हैं ये वाले। इसके बाद होते हैं printing small letter. Printing small letter भी आप देख रहे हैं, छपाई के छोटे अक्षर। जब भी आप इंग्लिश का न्यूज़पेपर उठा के देख लीजिए, बुक देख लीजिए, उसमें आप पढ़ेंगे या आप अपने मोबाइल में पढ़ रहे हैं, मोबाइल में भी देख लीजिए, जो आपका, आपकी लिखने की भाषा जो उसमें होती है वो A B C D E F G ये वाली होती है। इसको जो बोलते हैं, इसको बोलते हैं printing स्मॉल letters. ये जानकारी हर किसी को नहीं होती ना हर किसी को बताई जाती है। हर टीचर आपको इतनी बारीकी से नहीं पढ़ाता, जिनको अच्छे से जानकारी होगी वही आपको इस तरह से बताएगा। तो ये printing स्मॉल letters होते हैं, ठीक है। इसके बाद आपके आते हैं कैपिटल कर्सिव letters. जबकि आप लोग लिखते हैं किसी चीज़ को, अपनी बुक में लिखते हैं या इंग्लिश लिखते हैं, तो इंग्लिश लिखने का जो सही तरीका है आपका, वो आपका यही है, कैपिटल कर्सिव letters. जब आप लिखेंगे तो आप इस तरह से कि आप जो आपकी चार लाइन वाली कॉपी जो आती है उसमें भी ये नहीं है कि अगर आप बड़े हो गए हैं और आप पढ़ना लिखना चाहते हैं तो आपको चार लाइन वाली कॉपी नहीं यूज़ करनी चाहिए। बिल्कुल आपको फोर रूलर्स वाली कॉपी यूज़ करनी चाहिए। उसमें क्या होता है कि आपकी हैंड राइटिंग बढ़िया होती है। तो अगर आपकी हैंड राइटिंग इंग्लिश की अच्छी नहीं है, सुधारना है, तो आप इसे डिफॉर्म कर सकते हैं। जो लिखने के letters होते हैं वो इस तरह के होते हैं। ए ऐसे बनता है उसमें, बी और C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. ये जो है आपके कैपिटल कर्सिव letters हैं। इनको writing cursive letters, writing capital letters भी कहा जाता है, यानी कि लिखने वाले बड़े अक्षर। इसके बाद होते हैं स्मॉल कर्सिव letters, लिखने वाले जो हम लोग कॉपियों में नोट करते हैं वो आपके यही होते हैं। कैपिटल लेटर आपने देख लिए, अब स्मॉल लेटर जैसे ए, बी, सी, डी, इस तरह से आपके ये जेड तक हैं, जो कि आप लोग को लिखाई के लिए काम आते हैं, जो अपनी कॉपी में लिखा करते हैं, ठीक है। इसके बाद आपको बताते हैं use of Capital letters. देखिए Capital letters का यूज कहाँ कहाँ होता है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर आप इंग्लिश लिखना पढ़ना सीखना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि Capital letters का यूज़ कहाँ कहाँ होता है। आज हम आपको बताने वाले हैं कि कहाँ कहाँ आप Capital letters का यूज़ करते हैं। किसी भी सेंटेंस का पहला अक्षर कैपिटल लेटर होता है, कहाँ क्या कैपिटल लेटर लिखा जाता है ये आपको दिखाते हैं। देखिए बड़े अक्षरों का प्रयोग use of Capital letters निम्न अवस्थाओं में किया जाता है। कौन कौन सी अवस्थाएं होती हैं, देखिए कि प्रत्येक सेंटेंस वाक्य का प्रथम लेटर कैपिटल लेटर होता है। जैसे कि ही इज गोइंग, वह जा रहा है। वाक्य का पहला अक्षर क्या है, ही का एच देखिए कैपिटल है कि नहीं, ये कैपिटल है। लेकिन जब आप इसे लिखेंगे तो ये दूसरे तरीके से लिखेंगे जो हमने आपको कर्सिव Capital letters बताया हुआ है। वैसे आप चाहें तो नोट्स बना सकते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट नोट्स हैं यहाँ पे, ये आप अपने कॉपी में लिख सकते हैं, जो आपके लिए हमेशा के लिए हो जाएगा। तो किसी भी वाक्य का कैसा लेटर होता है, पहला हमेशा Capital लेटर लिखा जाता है और उसके लास्ट में हमेशा फुल स्टॉप लगाया जाता है। ये चीज़ हमेशा ध्यान रखिएगा, नहीं तो आपके जो है नंबर कट जाएंगे। पहला अक्षर Capital लेटर होता है, साथ में उसमें इस तरह का फुल स्टॉप हमेशा लगाया जाता है लास्ट में, ठीक है। वाक्य का प्रथम अक्षर एच Capital लेटर में लिखा हुआ है, देखिए। इसके बाद अगला क्या है कि किसी विशेष मनुष्य, जाति या स्थान के नाम को लिखते समय प्रथम अक्षर Capital लेटर होता है। मैंने पार्ट्स ऑफ स्पीच में पढ़ाया हुआ है, साथ में काइंड्स ऑफ Noun में प्रॉपर Noun पढ़ाया हुआ है, उसमें मैंने बताया हुआ है कि किसी विशेष मनुष्य, विशेष मनुष्य का मतलब होता है किसी मनुष्य का नामकरण कर दो, विशेष हो गया। जैसे राधा, राधा का नामकरण कर दिया आपने, लड़की है राधा, राधा का नामकरण कर दिया राधा, तो आप जब भी कहोगे राधा तो राधा आपके पास आ जाएगी। तो ये क्या है, एक लड़की है जिसका आपने नामकरण कर दिया तो क्या हो गया, वो विशेष हो गई। या कोई है मोहन, मोहन का आपने नामकरण कर दिया किसी लड़के का, मोहन हो गया, तो विशेष मनुष्य होगा, हो गया वो। जैसे कि राम, इंदौर किसी जगह का आपने नाम दे दिया उसको, सिटियां तो बहुत सारी हैं लेकिन इंदौर एक है। हिंदू जाति, एक तरीके की जाति तो हिंदू, हिंदू हुआ, मुस्लिम हुआ, ये सब क्या है, जातियां हैं। तो हमेशा Capital लेटर में लिखा जाता है। फ्रेंच कोई भाषा हो उसका पहला लेटर हमेशा Capital लेटर होता है, भाषा का भी जैसे हिंदी इंग्लिश होता है इसका भी Capital लेटर होता है। फ्रेंच तो फ्रांसीसी लोग होते हैं, जाति में आते हैं, वो भी Capital लेटर से स्टार्ट किया जाता है, ठीक है। तो लिखते समय हमेशा मनुष्य, जैसे कि राम, राम का आर Capital लेटर है देख रहे हैं, और स्थान इंदौर, इंदौर में आई Capital लेटर है देख रहे हैं, जाति में हिंदू Capital लेटर है, एच Capital लेटर बना हुआ है देख रहे हैं। तो किसी विशेष मनुष्य, जाति या स्थान के नाम को हमेशा Capital लेटर में लिखा जाता है, ठीक है। पॉइंट नंबर तीन देख लेते हैं क्या कहता है। पॉइंट नंबर तीन में है कि दिन या महीनों के नाम का पहला अक्षर Capital लेटर होता है। जैसे Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Friday, Saturday, जो भी आप लिखते हैं उसका हमेशा कहीं भी यूज करें पहला अक्षर हमेशा Capital लेटर बनाएं। महीनों के नाम हैं जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई तक, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, सब जो है आपका पहला अक्षर Capital लेटर। यहाँ पे देख रहे हैं अगस्त का ए Capital लेटर है, मंडे का एम Capital लेटर है, ठीक है। इसके बाद पॉइंट नंबर तीन है कविता की पंक्ति। कविता की पंक्ति का पहला अक्षर क्या है, हमेशा Capital लेटर में लिखा जाता है। जैसे a life of a day is fairer for in May, तो यहाँ पे ए देख रहे हैं स्टार्टिंग में, और लास्ट में आप देख रहे हैं दूसरी लाइन में इज आई, और यहाँ पे महीने का नाम है वो भी आपका Capital लेटर में दिया हुआ है।
ठीक है, तो देख रहे हैं कविता का हमेशा, कविता की जो पंक्तियां होती हैं उसमें हमेशा पहला अक्षर कैपिटल लेटर होता है। ठीक है, अगला पॉइंट है आपका, जब किसी कथन को ज्यों का त्यों इन्वर्टेड कॉमास के अंदर लिखा जाता है तब उस वाक्य का प्रथम अक्षर कैपिटल लेटर होता है। जैसे कि हम डायरेक्ट इनडायरेक्ट नरेशन लिखते हैं ना, डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच लिखते हैं, तो जैसे किसी के द्वारा कही हुई बात को हमें कहना को वो कह रहा था कि आप पागल हो, तो ये तो हो गया आपका कि वह कह रहा था कि आप पागल हो, के लगा के, और ये कह दें कि उसने कहा आप पागल हो, की ना लगाएं तो हुआ कि आप पागल हो, तो इसको कैसे लिखेंगे, इन्वर्टेड कॉमास के अंदर कर देंगे। जैसे ही सेज, क्या है, he says this boy is very clever, उसने कहा कि यह लड़का बहुत चालाक है। तो क्या है, उसने कहा, उसने क्या कहा, वह लड़का चालाक है। अगर वो कह दे कि उसने कहा कि वह लड़का चालाक, की लगा दिया तो ये आपका इनडायरेक्ट में हो गया। लेकिन अगर आपने की नहीं लगाया तो डायरेक्ट है, तो इसको आप इसका जब लिखेंगे तो हमेशा इन्वर्टेड कॉमास के अंदर जो भी आप सेंटेंस लिखते हैं उसका पहला अक्षर हमेशा कैसे लिखना है आपको, कैपिटल लेटर्स में लिखना है। जैसे टी कैपिटल लेटर्स में आपके लिखी हुई है। ठीक है, आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। अगर कोई दिक्कत लगे तो कमेंट बॉक्स में बेझिझक पूछ लीजिएगा, आपको बता दिया जाएगा। छठवां पॉइंट है, आई जो प्रोनाउन सर्वनाम है और ओ जो इंटरजेक्शन है, इन दोनों को भी कैपिटल लेटर्स बड़े अक्षरों में लिखा जाता है। देखिए आई हमेशा कभी सिंगल आए तो आपने कभी देखा है कि हमेशा आई को ऐसे लिखा गया हो? कभी नहीं लिखा जाता। आई को हमेशा ऐसे लिखा जाता है बड़े लेटर्स में। ठीक है, और ओ अगर सिंगल हो तो आपको बड़ा बनाना है, ना कि आपको ऐसे छोटा बनाना है। ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। जैसे bless me O God I pray, bless me मुझे बरकत दीजिए, ओ गॉड ओ भगवान जी, आई प्रे मैं प्रार्थना करता हूं आपसे। ओ लिखा है ना, अगर ओ सिंगल लिखा जाए तो हमेशा ये कैपिटल लेटर में रहेगा, ये इंटरजेक्शन रहेगा, ध्यान रखिएगा। आई हमेशा अगर सिंगल लिखी जाएगी तो हमेशा आपको कैपिटल लेटर में लिखना है, ये भी ध्यान रखिएगा। इसके बाद एक चीज और आपको बता दें, भगवान का जो नाम होता है वो भी कैपिटल लेटर में लिखा जाता है, जैसे गॉड लिखा हुआ है। ठीक है, अगला पॉइंट है क्या है, सेवन पॉइंट क्या कह रहा है कि प्रत्येक उपाधि का प्रथम अक्षर, जैसे राय साहब, राय बहादुर, प्रत्येक अक्षर जो शब्द का संक्षिप्त रूप प्रकट करता है, जैसे M A master of arts, T T E I A S, G P O आदि को कैपिटल लेटर्स में लिखा जाता है। जैसे कि किसी का नाम हो चेतेश्वर प्रसाद, तो चेतेश्वर का सी, प्रसाद का पी कैपिटल रहेगा। किसी का नाम है आ, जैसे कि ए, doctor A P J Abdul Kalam का है तो डॉक्टर का ए पी और जे, जैसे अब्दुल पाकिर जैनुलाब्दीन अबुल कलाम, तो ये आपको ए पी जे कैपिटल में लिखना है और अब्दुल का ए लिखना है, कलाम का के कैपिटल लिखना है। इस तरीके से आपको कैपिटल लेटर लिखना है। आई होप आप समझ रहे होंगे। जैसे किसी का नाम शिव कुमार है तो शिव कुमार है तो शिव का एस बड़ा होना चाहिए और कुमार का के बड़ा होना चाहिए, शिव कुमार। जब बात है आपकी टूट जाए, जैसे कि शिव कहा तो आपकी बात टूट गई, शिव शब्द टूट गया आपका शिव, फिर आपने जोड़ा कुमार, शिव कुमार। तो जब आप शिव कुमार लिखेंगे तो एस भी कैपिटल रहेगा और के भी कैपिटल रहेगा, ठीक है। इसके बाद क्या है, पुस्तकों, कहानियों, कविताओं, समाचार पत्रों एवं पत्रिकाओं के नाम को कैपिटल लेटर में लिखा जाता है। उसका मुख्य शब्द जो होता है प्रथम वर्ण भी कैपिटल लेटर होता है। कैसे? द हिंदुस्तान टाइम्स, इनके जो द हिंदुस्तान का एच, टाइम्स का टी बड़ा है। इन जो मुख्य शब्द इतने हैं सबका जो है पहला लेटर कैपिटल होगा। जैसे द रामायण, द का टी बड़ा है, रामायण का आर बड़ा है। ये क्या है आपका धार्मिक ग्रंथ है। The fox and the grapes, ये कविताओं का नाम है। कविता का तो फॉक्स एंड ग्रेप्स यानी कि अंगूर और लोमड़ी, तो इसका द भी कैपिटल, टी कैपिटल है, एफ, एफ कैपिटल है और यहाँ पे जी कैपिटल है। तो इस तरह से कविताओं का जो नाम होता है उसका भी पहला लेटर कैपिटल लेटर होता है। मॉडर्न रिव्यू, इसका भी टी कैपिटल है, जैसे कि ये क्या है, मॉडर्न रिव्यू पत्रिका का नाम है ये, तो ये भी आपका कैपिटल लेटर में लिखा जाएगा। तो क्या क्या कैपिटल लेटर में लिखना है? पुस्तकों का नाम, कहानियों का नाम, कविताओं का नाम, समाचार पत्रों का नाम, पत्रिकाओं का नाम, साथ ही धार्मिक ग्रंथों का नाम। इसका पहला अक्षर हमेशा कैपिटल लेटर्स होता है, ध्यान रखिएगा। अगला है, ये मैं बता चुकी हूँ पहले भी कि ईश्वर के नाम, ईश्वर के नाम व उनके लिए प्रयुक्त संज्ञा, ईश्वर का नाम या उनके लिए प्रयुक्त संज्ञा सर्वनामों का प्रथम अक्षर सर्वथा कैपिटल लेटर्स में ही लिखा जाता है। जैसे गॉड का जी, गॉड किसके लिए है? ईश्वर के लिए। ऑल माइटी, द ऑल माइटी, तो ये भी ईश्वर के लिए है, ऑल माइटी दयालु भगवान जी, तो टी कैपिटल है और ए कैपिटल है, ठीक है। हिज विल, जैसे उसकी इच्छा, ऊपर वाले की इच्छा कहा जा रहा है, उसकी इच्छा। जैसे कहते हैं कि जो है भगवान आपको चुनाव में जिता दे तो आप बोलोगे कि भगवान की इच्छा, उसकी इच्छा जैसी होगी वैसे ही होगा, तो एच कैपिटल हो गया। आप समझ रहे हैं ना कि ईश्वर का नाम या उनके लिए प्रयुक्त, जो भगवान के लिए ऐसे कि कहा जाए कि भगवान बहुत दयालु हैं, वह सबकी मदद करते हैं, तो भगवान बहुत दयालु हैं, वह वह क्या है, भगवान के लिए आया सर्वनाम है, तो उसमें क्या होगा, हमेशा कैपिटल लेटर का यूज होगा, जैसे ही हिज विल में, ठीक है, ध्यान रखिएगा। इसके बाद है लास्ट और अंतिम, द्वीपों, पर्वतों, समुद्रों तथा प्रसिद्ध इमारतों के नाम को कैपिटल लेटर से लिखा जाता है। जैसे कि द हिमालयाज, ये क्या है? पर्वत का नाम हो गया। द हिमालयाज पर्वत का नाम हो गया। और द गंगा नदी का नाम हो गया। जो रिवर्स का नाम होता है वो भी हमेशा कैपिटल लेटर्स में होता है। जैसे द्वीपों का नाम तो एशिया महाद्वीप, एशिया महाद्वीप हो गया ना, तो एशिया का हमेशा ए कैपिटल रहेगा, ठीक है। हिमालय पर्वत का एच कैपिटल लेटर है और टी भी कैपिटल लेटर में है। साथ ही इंडियन ओशन का आई कैपिटल लेटर रहेगा, प्रशांत महासागर का पी कैपिटल लेटर रहेगा। तो ये सारी चीज़ें प्रसिद्ध इमारतें, जामा मस्जिद का जे कैपिटल रहेगा, ताजमहल का टी कैपिटल लेटर में रहेगा। ये सारी चीज़ें आप ध्यान रखिएगा। द्वीपों, पर्वतों, द्वीपों, पर्वतों, समुद्रों तथा प्रसिद्ध इमारतों का नाम हमेशा कैपिटल लेटर में लिखा जाता है। इस तरीके से आज ये आपका टॉपिक संपन्न होता है। आई होप कि आज आप सब लोग को अच्छा लगा होगा, टॉपिक इंपॉर्टेंट लगा होगा, आपने बेसिक इंग्लिश सीखी होगी। अगर आपने कुछ भी इसमें अच्छा सीखा है तो पोस्ट को लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आप सभी का धन्यवाद। आप सभी का दिन शुभ हो, मंगलमय हो।